जो भी जैविक पदार्थों से जो ईंधन निकाला जाता है, आपको पता है कि हम जो भी ईंधन यूज़ करते हैं, जो भी फ्यूल यूज़ करते हैं, वो कहाँ से यूज़ करते हैं? फॉसिल फ्यूल जिसे कहते हैं, ठीक है, जीवाश्म ईंधन। तो फॉसिल फ्यूल जो क्रूड ऑयल जो आता है उसे फॉसिल फ्यूल कहते हैं। मैंने आपको एक दिन एक्सप्लेन किया था पूरा डिटेल में, ठीक है ना। तो जो क्रूड ऑयल, जो फॉसिल फ्यूल होता है, जीवाश्म ईंधन, वो वो हम लोग यूज़ करते हैं और क्या बनाते हैं उससे? पेट्रोल डीजल वगैरह बनाते हैं, ठीक है। लेकिन वो क्या करता है, उसका प्रॉब्लम क्या है? पॉल्यूशन करता है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। तो पॉल्यूशन की वजह से क्या दिक्कत हो रहा है? क्लाइमेट ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ रहा है, फिर ग्लोबल वार्मिंग जिसकी वजह से हो रहा है, और उसकी वजह से क्या हो रहा है? क्लाइमेट चेंज, ठीक है। और क्लाइमेट चेंज होने से क्या हो रहा है आपको पता है? एडवर्स इंपैक्ट पड़ रहा है on the life, on the property, on the health of the people ना। लोगों के जीवन पर, उनकी प्रॉपर्टी पर असर हो रहा हो रहा है ना। अब मान लो कि साइक्लोन आता है, ठीक है, या बाढ़ आ गया। अभी आसाम में बाढ़ आया था, आया है ना, तो आसाम में बाढ़ आया, काफ़ी लोगों का बाढ़ आने से क्या हुआ, वहाँ का विकास हो गया। हाँ, वहाँ के जो लोगों की लाइफ, प्रॉपर्टी वो थी, वो क्या हो गया, तहस नहस हो गया। लोगों के जो घर थे वो ख़त्म हो गए, लोगों की जानें भी गई, ठीक है। तो क्लाइमेट चेंज का भी रोल होता है। यहाँ पर अभी दिल्ली में हीट वेव चल रहा था, चल रहा मतलब कभी चलता है बंद होता है, खैर वो अलग बात है, अभी बंद है फिर चलेगा, ठीक है। तो हीट वेव चल रहा था, तो मुझे खुद उस पर इम्पैक्ट हो गया, क्योंकि मुझे गर्मी का आदत नहीं है, ठीक है। तो मुझे यहाँ के दिल्ली की गर्मी थोड़ा सा नहीं है, तो मुझे खुद दिक्कत हो जाता है, और मुझे खुद थोड़ा सा इम्पैक्ट हो गया था हेल्थ पे। तो और वैसे जिसको आदत नहीं होगा उनको भी इम्पैक्ट काफ़ी पड़ा होगा, और जिनको आदत है वैसे उनको भी पड़ता होगा। इसलिए तो यहाँ पर काफ़ी लोग सब वो सब कपड़े वपड़े सब रुमाल उमाल लेके सब चलते रहते हैं ना। क्यों? क्योंकि भाई उनको पता है, मुझे ये सब पता नहीं था कि ये सब क्यों लेके चलते हैं लोग ज़्यादातर, खैर पता तो था लेकिन आदत नहीं थी, ठीक है। तो मुझे हो गया दिक्कत। तो उसी तरीके से अगर मान लो कि आप जो बाहर से आ रहे हो ऐसे जगहों से जहाँ पर कि गर्मी कम पड़ती है या गर्मी पड़ती है, तो वहाँ पर हीट वेव लू वगैरह नहीं चलता है, ठीक है। यहाँ पर लू चलता है, गर्मी तो बाकी जगह भी पड़ती है लेकिन हर जगह लू वगैरह नहीं, जैसे नॉर्थ इंडिया में लू ज़्यादा चलता है, तो लू की वजह से आपके जो स्किन टैनिंग हो जाती है, ठीक है, आपको सनबर्न हो सकता है, ठीक है, तो ये सब दिक्कत हो जाता है, आप बीमार भी पड़ सकते हो। तो ये सब क्लाइमेट चेंज की वजह से हो रहा है, हो रहा है ना क्लाइमेट चेंज की वजह से। तो इसी वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है। और दूसरा प्रॉब्लम क्या हो रहा है, एक तो एनवायरनमेंट का डिग्रेडेशन और दूसरा क्रूड ऑयल आपको इंपोर्ट करना पड़ रहा है। क्रूड ऑयल इंपोर्ट करना पड़ रहा है तो उससे क्या प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या है उससे?
यस, क्रूड ऑयल इंपोर्ट करते हो तो आपको डॉलर में, फॉरेन करेंसी में आपको पेमेंट करना होता है ना, आप रुपीस में पेमेंट नहीं कर सकते हो, ये सब मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है ना। तो फॉरेन करेंसी में आप पेमेंट करोगे तो उसके लिए फॉरेन एक्सचेंज आपके पास होना चाहिए ना, और फॉरेन एक्सचेंज अगर आपके पास कम हो गया, like Sri Lanka, in case of Sri Lanka, और अब पाकिस्तान में हो रहा है, ठीक है, तो ये जब अगर ऐसे ही होता रहा तो क्राइसिस आप देख ही रहे हो श्रीलंका में क्या हाल है। तो इसीलिए ये जो फॉरेन करेंसी के ऊपर डिपेंडेंस जो है हमारा, प्लस अब वहाँ पर, वहाँ के पॉलिटिक्स में कोई भी प्रॉब्लम होती है, ईरान में, इराक में, वेस्ट एशिया में कोई प्रॉब्लम होता है, या रसिया यूक्रेन में वॉर हो गया, तो उनके क्रूड ऑयल की क्या होता है, रेट बढ़ जाता है। रेट बढ़ जाता है तो क्या होता है, हमारे यहाँ पेट्रोल डीजल का रेट बढ़ जाता है, और रेट बढ़ने से क्या होता है फिर महँगाई जो भी है इस समय हो रहा है ना महँगाई, तो सिर्फ देख सकते हो कितना प्रॉब्लम हो रहा है। एनवायरनमेंट का डिग्रेडेशन, फॉरेन करेंसी का प्रॉब्लम, डिप्लीशन, और फिर उसके बाद आपका किसी के ऊपर इंपोर्ट, इंपोर्ट के लिए आप किसी कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट हो, ठीक है, निर्भर हो रहे हो, तो ये सब प्रॉब्लम हो रहा है आपके लिए। तो इन सब प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो सरकार है वो कुछ कर रही है, और क्या कर रही है कि उसका सब्सटीट्यूट खोज रही है कि उसके बदले में क्या हम कर सकते हैं। तो बेसिकली क्रूड ऑयल के लिए, क्रूड ऑयल के बदले में बायोफ्यूल, जैसे जैव ईंधन, आप लोगों ने देखा होगा, खैर वैसे, वैसे गाँव वगैरह में क्या होता है, बायोगैस वगैरह के प्लांट लगाए जाते हैं, ठीक है। तो बायोगैस का चैम्बर बना दिया जाता है जिसमें गोबर वगैरह सब डाला जाता है उसको, और फिर उससे बायोगैस बनता है, बनता है ना, उससे फिर खाद भी बनता है, फिर खेतों में यूज होता है, राइट। हाँ, तो यस तनु, यस, इथेनॉल ब्लेंडिंग वगैरह होता है, यस। तो ये सब चीज़ें हो रहा है। अब बायोगैस से क्या होता है, पोल्यूशन जो होता है वो कम होता है, क्रूड ऑयल की जो कंपैरिजन में पोल्यूशन होता है वो काफ़ी कम होता है। तो इससे जो आपका ग्लोबल वार्मिंग का, क्लाइमेट चेंज का भी प्रॉब्लम सॉल्व होगा, क्योंकि बायोफ्यूल जो है आप क्या है, आप गोबर से, आप पेड़ पौधों से, अनाज से, शुगर केन से, ठीक है, वो जो सु-, गन्ने के जूस से जो आपकी जो खोई निकलती है मोलासेस, उससे आप बना सकते हो, मक्का से बना सकते हो, कॉर्न वगैरह जो होता है उससे बना, बनाते हो आप लोग। तो ये सब बायोफ्यूल इससे बन सकता है। तो ये सब तो हमारे पास है ऑलरेडी, है ना। तो इसलिए आपका क्या होगा, फॉरेन करेंसी भी बचेगा, क्योंकि आप इतना ईंधन अगर आप घर में बना दोगे, अपने पास ही बना लोगे, तो आपको उतना कम इंपोर्ट करना पड़ेगा क्रूड ऑयल, तो आपकी फॉरेन करेंसी भी बचेगी, आपका जो इंपोर्ट डिपेंडेंसी है दूसरे कंट्री के ऊपर वो भी कम हो जाएगा। तो ये सब फायदा होगा। इसी सबको सोचते हुए सरकार ने National Policy on Biofuels launch किया 2018 में, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं कि आखिर ये क्या है, थोड़ा सा ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं। चलो, तो National Policy on Biofuel 2018 में आया है।
ठीक है। अब जो National Policy on Biofuels है, इसमें क्या कहा गया है? इसमें बेसिकली ये कहा गया है, इसमें कुछ बातें हैं, मुख्य बातें जो हैं। इसको सबसे पहले तो लॉन्च जो किया है वो कौन से मिनिस्ट्री ने किया है? हाँ, Ministry of Petroleum and Natural Gas. Yes, Ministry of Petroleum and Natural Gas. हाँ, मुंबई में रहता हूँ। खैर वैसे मतलब रहता हूँ क्या मतलब मेरे मेरा एजुकेशन वगैरह सब वहीं से हुआ है, लेकिन ऐसे मेरा घर अलग यूपी में है। हाँ, मेरा एजुकेशन वगैरह सब वहाँ पे हुआ है, तो मतलब मैं काफ़ी टाइम से वहीं पे रह रहा हूँ, तो इसलिए मेरा अडाप्टेशन वहाँ के हिसाब से हो गया है। बचपन से ही रह रहा हूँ खैर वहाँ पे। तो ऐसा नहीं है कि मुझे यहाँ के बारे में पता नहीं है, पता है, लेकिन चूँकि मैं साल में या दो साल वहाँ रहता हूँ, दो साल दो साल में दस दिन के लिए आता हूँ यहाँ पर, तो दो साल जहाँ पे आदमी रहेगा या बीस साल से जहाँ पर पच्चीस साल से रह रहा है, तो वहाँ का अडाप्ट आदमी कर लेता है, बचपन से जहाँ रहता है। तो इसलिए अब हम लोगों को यहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर लू नहीं चलता है, राइट, तो इसलिए मैं आप लोगों को कह रहा था कि हम लोगों को दिक्कत होता है, जो जो वहाँ के लोग आएंगे अगर यहाँ पर, तो वो लोग वापस जैसे आएंगे वैसे भाग भी जाएंगे, ठीक है, क्योंकि वहाँ वाले यहाँ पर जो वहाँ पर रह लिया है वो यहाँ पर नहीं रह पाएगा जल्दी, क्योंकि यहाँ पर जो हीट वेव या लू वगैरह जो चलता है, और फिर ऊपर से फिर जब दिसंबर में जो ठंडी पड़ती है, तो दोनों ही एक्सट्रीम होती है और दोनों में ही मुझे झेलना पड़ता है, ठीक है। तो उसी तरीके से जो मेरे साथ जैसे लोग, क्योंकि वहाँ पर ना तो लोग स्वेटर पहनते हैं, ठीक है, क्योंकि मैंने स्वेटर भी यहीं पर आके ख़रीदा पहला तो, और ना तो वहाँ पर इतने हीट वेव वगैरह वो सब जो आप लोग कपड़ा वगैरह बांधते हो वो सब की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। खैर अब गर्मी वहाँ भी बढ़ गया वैसे। तो चलो बायोफ्यूल को जो हम क्लासीफाई करते हैं, ministry of petroleum natural gas इसने किया, और ये क्या किया है, ये पॉलिसी ने बायोफ्यूल को क्लासीफाई किया है, बायोफ्यूल को क्लासीफाई किया है दो पार्ट में। कौन सा? एक है बेसिक Biofuels और दूसरा है एडवांस बायोफ्यूल। ये जो पॉलिसी का था, ठीक है, ये पॉलिसी का कैटेगराइजेशन है, मेरा कैटेगराइजेशन नहीं है, ये पॉलिसी में लिखा हुआ है, सरकार ने कैटेगराइज किया है, ठीक है, सरकार ने वर्गीकरण किया है इसका। और बेसिक बायोफ्यूल में क्या आता है, first generation bio ethanol, first generation bio ethanol, ठीक है, एंड बायोडीजल, ओके। और एडवांस बायोफ्यूल में क्या आता है, सेकेंड जनरेशन टू जी, ठीक है, one G, two G, three G, four G जैसे होता है ना, तो वैसे ही इसमें टू जी इथेनॉल और टू जी इथेनॉल के बाद municipal solid waste, municipal solid waste to drop in fuels, municipal solid waste to drop in fuels. फिर उसके बाद third generation biofuels, three G, bio C N G etcetera. तो ये क्ला-, क्लासीफाई किया इन लोगों ने, बस ये बताया है कि इस तरीके से होता है, ठीक है, बायोफ्यूल इस, इस टाइप का। अब उसके बाद मैं आपको ये बताता हूँ कि first generation biofuel, second generation biofuel क्या होता है, या इसका थोड़ा सा कुछ फीचर्स पहले बता देता हूँ, तब आपको बताऊंगा मैं।
ये हो गया आपका, ये लिख के हो गया, हो गया। ये खैर आप लोग वैसे एनवायरनमेंट वगैरह में, इकोनॉमी वगैरह में पढ़ोगे, बट चूँकि न्यूज़ में है तो थोड़ा सा मैं इसको समझा देता हूँ आपको, बाकी तो आप डिटेल में वैसे पढ़ ही लोगे। इसमें इसके जो मेन फीचर्स हैं, मेन फीचर्स की हम बात कर रहे हैं सिर्फ। इसमें टारगेट दिया हुआ है कुछ, जो टारगेट दिया है, क्या टारगेट दिया है कि 20% ब्लेंडिंग ऑफ इथेनॉल, कितना होना चाहिए? 20% ब्लेंडिंग, ब्लेंडिंग मतलब मिश्रण, ठीक है, ऑफ इथेनॉल, 20% ब्लेंडिंग ऑफ इथेनॉल in petrol. इथेनॉल की ब्लेंडिंग किसमें करते हैं? पेट्रोल में, ओके। और डीजल में, डीजल में भी कोई टारगेट है? 5% ब्लेंडिंग ऑफ बायोडीजल, इसको बोलते हैं बायोडीजल इन डीजल, ठीक है। और ये कब तक होना चाहिए? टू बाय 2030। दो इसमें अमेंडमेंट हुआ है अभी 2025 तक कर दिया गया है, ठीक है, वो अभी अमेंडमेंट किया गया है। मैं ये ओरिजिनल पॉलिसी की बात कर रहा हूँ, जब ओरिजिनली बना था तो इसमें ये था, ठीक है। डोंट वरी, जो अमेंडमेंट है हुआ है मैं उसे लिखवा दूंगा अभी आप लोगों को। अब इसमें और क्या चीज़ है, कुछ आप लोगों को आइडिया है? ये अलाउ करता है सरप्लस फूड ग्रेन्स, जो सरप्लस फूड ग्रेन होगा मतलब अनाज होगा, उससे इथेनॉल बनाया जाएगा। इथेनॉल जो होता है वो आप लोगों को पता है ना किससे बनता है, किस चीज़ से बनता है? हाँ, जो शुगर केन वगैरह है, ठीक है, गन्ने, गन्ना, जब आप गन्ने का जूस पीते हो तो उससे जो खोई बच जाती है, ठीक है, तो उससे बनता है, ठीक है, मोलासेस जिसे कहते हैं। और उसके बाद मक्का से बनता है, ठीक है, फूड वेस्ट से भी बनता है, राइट। तो और फिर उसके बाद कुछ लकड़ियों से भी बनता है, वुड चिप्स वगैरह जिसे कहते हैं हम लोग, लकड़ियों से भी बनता है, या शुगर से भी बनता है। अब आज के टाइम में अब शुगर से भी बन रहा है, शुगर, स्टार्च, गन्ने का जूस, गन्ने का जूस से भी बन रहा है, चीनी से भी बनता है। तो इन सबसे क्या होता है, इथेनॉल बनाया जा रहा है। और इन सबको बनाने से क्या फायदा होगा?
पेट्रोल में इसे, इससे इथेनॉल बनाया जाएगा। इथेनॉल बेसिकली होता क्या है? इथेनॉल कुछ नहीं होता है, अल्कोहल होता है, ठीक है। उन लोगों को सड़ा के फर्मेंट करके बनाया जाता है और वो अल्कोहल होता है। अल्कोहल तो समझते हो ना, क्या होता है अल्कोहल बताओ? हाँ हाँ, शराब ना, जिसे दारू कहते हो, ठीक है। तो लीकर, बेसिकली लीकर में क्या होता है? अल्कोहल होता है। हर लीकर में परसेंटेज अल्कोहल का अलग-अलग होता है, बस जितना ज़्यादा अल्कोहल का परसेंटेज उतना ज़्यादा नशा, ठीक है। बियर में परसेंटेज कम होता है, विस्की में ज़्यादा होता है, रम में, वोडका में अलग-अलग ज़्यादा होता है। तो जिसमें ज़्यादा होगा उसमें नशा ज़्यादा होगा। तो वो कैसे बनाया जाता है? वो सड़ा के बनाता है। इसलिए लीकर वगैरह में जो क्या होता है, आप पियोगे तो बदबू आता है ना, स्मेल आता है, गंदा सा, गंदा स्मेल आता है कि अच्छा स्मेल आता है? क्या हुआ? जो पिएगा उसे ही पता रहेगा। अब सूंघने के लिए पीने की क्या जरूरत है? स्मेल की बात कर रहा हूँ ना मैं, थोड़े टेस्ट की बात कर रहा हूँ मैं। नहीं, मैं स्मेल की बात कर रहा हूँ, टेस्ट की नहीं। ओके चलो ठीक है, हाँ ठीक है, यस यस। सो उसका जो स्मेल होता है गंदा होता है क्योंकि उसे सड़ा के बनाया जाता है, फर्मेंट करके बनाया जाता है। तो वही अल्कोहल जो बनता है उसी को अलग ब्यूटी प्रोडक्ट में भी यूज होता है। इतना ज़्यादा खुश मत हो कि आप लोग बोल रहे हो कि मैं यूज़ नहीं किया हूँ, तो आप जो ब्यूटी प्रोडक्ट वगैरह यूज़ करते हो उसमें भी यूज़ होता है, ठीक है। अल्कोहल का जो लोशन वगैरह लगाया जाता है तो लोशन में, हाँ वो अलग बात होता है कि उसमें कम परसेंटेज होता है अल्कोहल का, ठीक है। हाँ, कफ सिरप वगैरह जो आप पीते हो दवा, उसमें भी कुछ परसेंटेज होता है। तो ऐसा नहीं कि अल्कोहल किसी ने पिया नहीं है, शरीफ मत बनो ज़्यादा, सब लोगों ने पिया है, बस वो अलग बात है कि आप लोग दवाई के रूप में पिए हो, ठीक है। हाँ, एक होता है कि बिना शौक से पीना, तो वो उसे वो नुकसान करता है। चलो, so it expands the scope of raw material for ethanol production. It expands, expands the scope of raw material for ethanol production by allowing use of sugarcane, sugarcane juice, sugar sugar containing materials, ठीक है, जिसमें भी शुगर होता है बेसिकली, शुगर मतलब चीनी, ठीक है ना, शुगर तो पता है ना आप लोगों को, लाइक कॉर्न वगैरह, जो मक्का होता है, जो आप लोग मक्का खाते हो, ठीक है, कॉर्न। फिर उसके बाद डैमेज्ड फूड, फूड ग्रेन्स को भी अलाउ किया है इन लोगों ने, damaged food grains, damaged food grains मतलब वो अनाज जो डैमेज हो चुका है, ठीक है, जो आदमी नहीं खा सकता। जैसे कभी-कभी क्या होता है कि जब खेती होती है तो उसमें से जब अनाज की फसल जब निकलती है तो क्या होता है कि बारिश वारिश हो गया और अगर उसे स्टोर नहीं किया गया तो सड़ जाता है कभी-कभी, होता है ना, तो उन सबसे भी बनाया जा सकता है डैमेज फूड ग्रेन, जो मतलब कि आदमी जिसे नहीं खा सकता है। ल-, damaged food grains like wheat, broken rice etcetera, ठीक है। दिख रहा है नहीं दिख रहा तो बोल देना, मैं बता दूंगा क्या लिखा हुआ है। कंटेनिंग मटेरियल्स कॉर्न, सी है ये, C, C O R N, corn, damaged food grains like wheat, broken rice, ठीक है, एटसेट्रा। हो गया। Food grains like wheat, wheat, broken rice. It allows surplus use of, sorry, use of surplus food grains, surplus food grains for production, for production of ethanol, for blending with approval, sorry, for blending with petrol, sorry, for blending with petrol, ठीक है।
हो गया, ओके। बस इसकी कुछ एक और पॉइंट लिख देते हैं, मुख्य बातें, बाकी कितना पॉइंट लिखोगे आप लोग। टू प्रमोट एडवांस्ड बायोफ्यूल, जो एडवांस्ड बायोफ्यूल हमने बताया था ना अभी कैटेगराइजेशन में, basic biofuel and advance biofuel, तो एडवांस बायोफ्यूल को प्रमोट करने के लिए टू प्रमोट एडवांस्ड Biofuels, ठीक है, the policy indicates a viability gap funding, the policy indicates a viability gap funding scheme for 2G ethanol, for 2G ethanol biorefineries. हो गया। ये देखो, अब ये तो गवर्नमेंट की जो कमिटी है, एक्सपर्ट्स हैं, वो डिसाइड करेंगे which will be more beneficial, क्योंकि कोई भी डिसीजन लेने से पहले हम कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करते हैं, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस बनाया जाता है, जैसे अकाउंट्स में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनता है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट मतलब कि आपका कोई भी चीज़ से कितना प्रॉफिट हो रहा है और कितना लॉस हो रहा है। कोई भी पर्टिकुलर चीज़ से कभी भी ना तो हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट होता है, ना तो हंड्रेड परसेंट लॉस होता है, आपका दोनों ही साइड होता है। जब प्रॉफिट एंड लॉस बनता है ना, अगर किसी ने कॉमर्स पढ़ा हुआ है तो जब प्रॉफिट एंड लॉस बनता है, डोंट वरी, मैं प्रॉफिट एंड लॉस अभी नहीं पढ़ाऊंगा आपको। प्रॉफिट एंड लॉस जब बनता है तो ये डेबिट साइड में आपके सारे लॉसेस आते हैं और ये क्रेडिट साइड में आपके इनकम आते हैं, और उसके बाद अगर इनकम ज़्यादा है तो ये आपका क्या हो जाएगा, नेट प्रॉफिट, और अगर लॉस ज़्यादा है तो ये आपका हो जाएगा नेट लॉस।
तो यही रियल लाइफ में भी होता है, ठीक है। और गवर्नमेंट के भी स्कीम्स या डिसीजंस में गवर्नमेंट कोई भी डिसीजन लेती है तो इसी आधार, इसी तरीके से लेती है कि उस चीज से मुझे कितना खर्चा आ रहा है, कितना लॉसेस होगा, इसको पहले लिस्ट आउट करेंगे वो लोग, कितना इससे फायदा होगा वो लिस्ट आउट करेंगे, फिर दोनों को कंपेयर करेंगे, नेट क्या हो रहा है मुझे, नेट प्रॉफिट या नेट लॉस। तो अगर नेट प्रॉफिट होगा then they will go ahead with this, और नेट लॉस होगा तो वो लोग अगर उसको मिटिगेट करने का, उसको कॉम्पेंसेट करने का कोशिश करेंगे। अगर हो गया लॉस खत्म या लॉस को कॉम्पेंसेट कर पाए, क्षतिपूर्ति उसकी कर पा कर सकते हैं तब तो ठीक है, नहीं कर पाएंगे तो उसे छोड़ देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से डिसीजंस लिया जाता है। तो ऐसा एब्सोल्यूट डिसीजन डायरेक्ट नहीं होता है, हमेशा कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस किया जाता है। आप लोग उसे कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस के तौर पर कह सकते हो या लिख सकते हो। प्रॉफिट एंड लॉस तो ज़्यादा टेक्निकल हो जाएगा, ठीक है। अब चलो, तो ये हो गया पॉलिसी जो आई थी, National Policy on Biofuels. इसमें मैं क्यों इसे डिस्कस कर रहा हूं, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले इसमें अमेंडमेंट हुआ था, और अमेंडमेंट में क्या हुआ था कि इसमें जो टारगेट था वो टारगेट को चेंज किया था मेनली, ठीक है, और कुछ फीड स्टॉक, फीड स्टॉक को भी बढ़ा दिया है, लेकिन जो मेजर जो चेंज हुआ है वो क्या है, टारगेट। जो टारगेट मैंने क्या लिखवाया था 2030 ना, 2030 को चेंज करके उन लोगों ने क्या कर दिया है 2025। तो जो टारगेट है वो टारगेट को अमेंड किया गया है, चेंज किया गया है, और वो चेंज करके अब सरकार का ये कहना है कि हम ये जो ब्लेंडिंग है, जो इथेनॉल की ब्लेंडिंग पेट्रोल में करने वाले हैं, कितना करने वाले हैं, कितना percent, twenty percent, twenty percent ethanol की ब्लेंडिंग मिश्रण किसमें करेंगे, पेट्रोल में। वो हम पहले 2030 तक अचीव करने वाले थे, लेकिन सरकार कह रही है कि नहीं, अब हम उसे 2025 तक ही अचीव करेंगे, ठीक है। तो टारगेट को प्रीपोन कर लिया है उन लोगों ने। तो आप लिख सकते हो कि जो amendment, amendment in National Policy on Biofuels 2018 है, इसमें टारगेट जो है blending of ethanol in petrol is prepone, prepone कर दिया गया है टू 2025, ठीक है। कोई डाउट है? हाँ बोलो।
तो ये अच्छा twenty percent ethanol blending in petrol, इसका मतलब क्या होता है? इसे हम इस तरीके से भी लिखते हैं। अगर कभी इस तरीके से लिखा, इस तरीके से लिखा मिले ना, तो इसका मतलब क्या होता है? ई ट्वेंटी, ई ट्वेंटी का मतलब होता है कि, कि ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल की ब्लेंडिंग हो, हुई है, ठीक है। ई ट्वेंटी मतलब ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग, ठीक है। ई टेन लिखा रहेगा तो ten percent ethanol blending, E eighty five लिखा रहेगा तो eighty five percent ethanol blending, E hundred लिखा रहेगा तो हंड्रेड परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग, ठीक है, या हंड्रेड परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग या हंड्रेड परसेंट इथेनॉल समझ सकते हो आप। तो मतलब क्या होता है कि one litre of petrol, one litre of अगर पेट्रोल आप लोगे, ठीक है, तो इसमें जो इसका कंपोनेंट होगा वो ट्वेंटी परसेंट आपका उसमें इथेनॉल रहेगा और एट्टी परसेंट क्या रहेगा, पेट्रोल, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो मतलब आपको, आपको जब हम पेट्रोल बनाएंगे तो उसमें सिर्फ हमको अस्सी परसेंट का ही कॉस्ट जो बेयर करना पड़ेगा इंपोर्ट करने के लिए, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट का कॉस्ट बच जाएगा। तो अगर पूरे टोटल जो कंजम्पशन है पूरे इंडिया का, उसमें से ट्वेंटी परसेंट अगर सेविंग हो गया तो ह्यूज अमाउंट सेव होगा, होगा ना। तो यही टारगेट है गवर्नमेंट का। ओके, हाँ यस, हाँ वो तो अमाउंट उन लोग एस्टिमेट करते हैं, वो अमाउंट खैर चेंज हो सकता है, ठीक है, जब रियल निकलेगा तो, लेकिन हाँ उनका एस्टिमेट लगभग उतना है, ठीक है। अच्छा, ये इससे और क्या क्या फायदे हो सकते हैं? ये जो ब्लेंडिंग होगा इससे फायदा क्या होगा? हाँ, कार्बन एमिशन कम होगा, और यस उससे भी एनर्जी बनेगी, ठीक है। और हाँ बोलो, सॉरी जोर से बोलो। यस, फार्मर्स, जो सरकार की जो एम है, क्या है, फार्मर इनकम का डबल करना है ना एम, तो वो भी करने में हेल्प मिलेगा, होगा ना। क्योंकि कैसे मिलेगा, शुगर अगर हम जो लेते हैं, मान लो शुगर, मक्का वगैरह, तो किससे खरीदेंगे? अंबानी से, किसानों से खरीदेंगे ना। तो किसान से खरीदेंगे तो कि, किसानों क्या होगा, इनकम बढ़ेगी। क्योंकि अब तक उनका सप्लाई किसको होता था, सिर्फ और सिर्फ कंज्यूमर को, जो आप कंज्यूम करते थे शुगर वगैरह। अब उनके पास दो लोग हैं, आप भी हो कंज्यूमर भी, और दूसरा शुगर मिल भी, ठीक है। मतलब शुगर मिल मतलब उनको इथेनॉल वगैरह बनाने के लिए, या जो इथेनॉल बनाना चाह रहे हैं इथेनॉल रिफाइनरी वगैरह वाले, उन लोगों को, तो जो भी हाई प्राइस पे करेगा वहां वो लोग ले जाके बेचेंगे, तो उनके पास ऑप्शन आ गया ना। तो ये फायदा होगा किसानों को, ठीक है। तो ये भी एक पर्पस है। और फॉरेन करेंसी सेव होगी, तो इसे लिख लो दो चार पॉइंट आप थोड़ा सा।
ये सब आप, मैं इसलिए आपको डिस्कस कर रहा हूँ कि ये सब इस तरीके से आपको अगर एग्जाम में नहीं याद है तो आप खुद से भी सोच सकते हो, ये कोई बड़ी बात नहीं है। आपका अगर थोड़ा सा अवेयरनेस है तो आप खुद से सोच सकते हो, क्योंकि हर चीज़ याद रख करने की ज़रूरत नहीं होती है। आप ऐसे भी आंसर्स बना सकते हो खुद से, और एग्जाम में आंसर बनाने पड़ते हैं, बनाने पड़ते हैं मतलब कि वो वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बिना पढ़ी हुई या याद ना किया हुआ चीज़ पूछ लेंगे वो लोग। तो आपको इस तरीके से कॉमन सेंस लगा के आपको आंसर्स को लिंक करके लिखना होगा। मेंस में पर्टिकुलरली मैं बात कर रहा हूँ। यस तनु, बिल्कुल सही बताया है आपने, यस सारे पॉइंट सही हैं आपके। सो, लिखो बेनिफिट क्या है यार, benefits, benefits of इथेनॉल blending. Carbon, carbon dioxide, carbon emission और सी ओ टू एमिशन वो क्या होगा, रिड्यूस होगा, ठीक है ना, रिड्यूस होगा, कम होगा। तो इससे क्या हेल्प मिलेगा, इससे ग्रीन हाउस गैसेस भी कम होंगी, ठीक है, ग्रीन हाउस गैसेस कम होंगी तो क्या कम होगा, ग्लोबल वार्मिंग, और फिर उससे क्या होगा, क्लाइमेट चेंज भी का इम्पैक्ट जो होगा वो कम होगा। आप लोग ऐसे एग्जाम में मत एरो मार्क करना, ठीक है, मैं ये मैं कर रहा हूँ क्योंकि हर चीज़ लिखने जाऊँगा तो काफ़ी पूरा बोर्ड भी भर जाएगा और टाइम भी लगेगा, तो मैं तो समझाने के लिए आपको लिख दे रहा हूँ, आप लिख सकते हो इसको, ठीक है। और फिर क्या हो सकता है, तो ये तो मतलब हो गया environmental benefit, right. Economic benefit की अगर बात करें हम लोग तो आपका क्या होगा, foreign currency, foreign reserve, foreign exchange, foreign exchange reserve जो है वो क्या होगा, सेव होगा, होगा ना सेव। तो फॉरेन एक्सचेंज अगर रिजर्व सेव होगा तो हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट स्ट्रांग होगा। बैलेंस ऑफ पेमेंट जब स्ट्रांग होगा तो क्या होगा, हमारी इकॉनमी स्ट्रांग होगी, हम उस पैसे को कहीं और डेवलपमेंटल पर्पस पे लगा सकते हैं, लगा सकते हैं ना। फिर उसके बाद इंपोर्ट डिपेंडेंसी, जो आयात की निर्भरता होती है ना, इंपोर्ट मतलब आयात, ऑफ कोर्स, इंपोर्ट डिपेंडेंसी क्या होगी, कम होगी। और इंपोर्ट डिपेंडेंसी का आप उदाहरण देख सकते हो, जब रसिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है तो जिसकी वजह से हमारा क्या हुआ है, ऑयल प्राइसेस बढ़ गए हैं, और ऑयल प्राइसेस बढ़ने से महँगाई भी इम्पैक्ट हो रहा है, और भी अदर फैक्टर्स हैं, but this is also one of the major factor ना। तो ये इंपोर्ट डिपेंडेंसी कम होगा। और दूसरा, ये ऑयल की वजह से ही यूएस और वेस्ट एशिया कंट्रीज हमें इनडायरेक्टली एक तरह से क्या करते हैं, एक तरह से of course not directly but indirectly blackmail sort of कर करते रहते हैं। यूएस कहता है कि हमारी सुनो, ठीक है, और अगर हम उसकी सुने तो West Asian country like Iran वगैरह कुछ नाराज हो सकते हैं, हो सकते हैं ना, और अगर इनकी सुनेंगे तो वो नाराज होंगे, ठीक है, तो करें तो करें क्या। तो ये हमारे इंडिया की सिचुएशन रियल लाइफ में होती है। तो ये सब प्रॉब्लम से आप बच सकते हो। और क्या होगा, it will help, help in doubling farmers income. अच्छा लक्ष्मी, मैं लिखने की कोशिश करूंगा, ठीक है, I will try, मैं कोशिश करूंगा, डोंट वरी, ठीक है। हेल्प इन डबलिंग, डबल करना, ठीक है, डबलिंग फार्मर्स इनकम, किसान, हाँ एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा ही, क्योंकि इथेनॉल की रिफाइनरी वगैरह लगेंगी, फैक्ट्री लगेंगी, तो उससे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा ना, वो भी लिख सकते हो आप। It will help in employment generation. मैं इसलिए नहीं इतना लिखता हूँ लक्ष्मी कि एक तो जगह पे की भी कमी और ऊपर से टाइम भी, दो दो लैंग्वेज में लिखना टाइम भी जाएगा, वेस्ट होगा। तो आप लोग थोड़ा सा इसका मीनिंग मैं समझा ही देता हूँ ओरली, आप लोग खरीदने से समझदार हो के लिख सकते हो, ठीक है। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो और चूंकि आप मेन सब्जेक्ट हो, चूंकि Current Affairs कोर सब्जेक्ट नहीं होता है, core subject in the sense मतलब इसमें कुछ नया चीज़ हम लोग नहीं पढ़ते हैं, वही चीज़ पढ़ते हैं जो आप ऑलरेडी सब्जेक्ट में पढ़े हुए हो। तो अगर मैं कह रहा हूँ मान लो कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, तो आप ये कहाँ पढ़े हो, इकोनॉमी में पढ़े हो ऑलरेडी, तो ये आपको पता ही है ऑलरेडी। तो इसे मैं अगर मैं हिंदी में लिख भी दूंगा तो कोई बहुत बड़ा काम नहीं कर दूंगा मैं, राइट। तो ऑफकोर्स इसमें टाइम भी जाएगा और फिर जगह भी जाएगा, क्योंकि जगह भी तो कमी रहती है। ब्रेक चाहिए? हाँ ठीक है बिल्कुल। तो ये समझ में आ गया। तो ये आपके फ़ायदे हो गए इथेनॉल ब्लेंडिंग के। और इसमें अमेंडमेंट मैंने बता दिया, National Policy on Biofuels में ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में इसको टारगेट को अचीव करना है, ठीक है। इसके अगर चैलेंजेस की अगर हम बात करें तो चैलेंजेस से क्या हो सकता है, हाँ, चैलेंजेस ऑनलाइन वाले आ गए हो ना सब? ऑनलाइन वाले आ गए हो? ओके चलो ठीक है। तो चैलेंजेस की बात करें हम तो देखो ये किससे बनने वाला है? शुगर से, और बाकी अदर कुछ फूड मटेरियल से बनने वाला है ना, क्या इथेनॉल, ठीक है। तो इससे चैलेंजेस, चुनौतियाँ क्या हो सकती हैं? चुनौतियाँ ये हो सकती है कि जो शुगर केन होता है वो कहाँ ज़्यादा होता है, और उसके लिए क्या चाहिए? पानी चाहिए। उसके लिए वाटर इंटेंसिव क्रॉप है वो, ठीक है, उसमें पानी बहुत ज़्यादा लगता है। जहाँ पानी की कमी है वहाँ पर शुगर केन नहीं होता है, राइट। और ज़्यादा पानी जब लगेगा उसे तो इसका मतलब क्या है, और ग्राउंड वाटर से लेते हैं ना सिंचाई के लिए, जनरली ग्राउंड वाटर से पानी एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो जब ग्राउंड वाटर लेंगे तो क्या होगा, ग्राउंड वाटर डिप्लीट होगा, कम होगा। और जब ग्राउंड वाटर पानी कम होगा तो आपको पता होगा, आपने नोटिस किया होगा, मैंने जैसे मैं जब गांव वगैरह में जाता हूँ तो मैं नोटिस करता हूँ वहाँ पर कि जब बहुत साल पहले जब मैं गांव में जाता था तो वहाँ पे क्या होता कि वहाँ पर पानी जैसे जिस नल में आता होता था, अब जाता हूँ बहुत सारे जगह पे तो बहुत सारे नलों में पानी ही नहीं आता है। क्या होता है, ग्राउंड वाटर का जो लेवल होता है वो क्या होता है, नीचे चले जाता है। नहीं समझ रहे हो? पता है ना, गांव में सब गए हो कि नहीं गए होगे? तो ये ग्राउंड है, ज़मीन है, ये ज़मीन है, ठीक है, तो ज़मीन के नीचे पानी होता है, ठीक है, पता है ना, ज़मीन के नीचे पानी होता है, उसे ग्राउंड वाटर कहते हैं। तो अब मान लो कि ये ज़मीन है, तो इसके नीचे अब अलग अलग जगहों पे अलग अलग लेवल पे पानी होता है। कहीं पे मान लो कि 10 मीटर पे ही पानी रहेगा, कहीं पे 20 मीटर पे रहेगा, कहीं 25 मीटर, कहीं 30, कहीं 80, कहीं 100 मीटर, इस तरीके से, या 20 फीट 30 फीट, इस तरीके से नीचे पानी होता है। अलग अलग जगहों पे अलग अलग लेवल होता है। तो अब क्या होता है कि मान लो कि पहले पहले जब नल जो लगा था, जो नल से पानी आता है, तो वो जो नल जो लगा, वो नल की जो पाइप है, जब उसकी खुदाई करते हैं तो वो खुदाई मान लो किया उन लोगों ने, और यहाँ पर उन लोगों को मान लो कि 80 फीट पे, 80 फीट पे उनको पानी मिल गया। जब उनको पानी मिल जाता है तो क्या करेंगे, और खोदेंगे वो लोग। देखे हो ना सब कैसे नल लगता है गांव में, तो उसकी बोरिंग होती है, बोरिंग होता है, उसके बाद खोदते जाते हैं। और कब तक खोदते हैं वो लोग? जब तक पानी ना मिल जाए। जैसे ही पानी मिलता है फिर खोदना बंद कर देते हैं ना, क्योंकि और खोदे क्या फायदा, और खोदोगे तो पानी ही तो मिलेगा, तो जब पानी मिल ही गया तो और खोद के क्या करोगे, राइट। तो यहाँ पर उनको पानी मिल गया तो यहाँ तक उन लोगों ने पानी का पाइप डाल देते हैं। अब उसके बाद क्या होता है कि अब आप लोग बाकी लोग खेती कर रहे हो तो उससे गन्ना, गन्ने की सिंचाई कर रहे हो, तो ये पानी का जो स्टॉक है वो कम होता जाता है और कम होते होते नीचे जाता है। और ये मान लो कि जो 80 फीट मिला था, अब वो लेवल चले गया 100 फीट पे, 100 फीट और मतलब दो बीस फीट और नीचे चले गया। पानी कम होगा तो 20 फीट नीचे गया। तो अब जो पाइप जो डाला था आपने, ये 80-85 फीट पे डाला था, अब वो बाकी उतना गैप हो गया, पानी नीचे चले गया, तो अब आपका पाइप पानी खींच ही नहीं पाता है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम हो जाता है। इस वजह से आपके ग्राउंड वाटर, तो ये ग्राउंड वाटर पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। ये क्यों समझा रहा हूँ, ये समझा इसलिए रहा हूँ कि ग्राउंड वाटर पे फर्क पड़ जाएगा, ग्राउंड वाटर पे प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो ये एक पहला प्रॉब्लम। ग्राउंड वाटर अगर कम हो जाएगा, ग्राउंड वाटर डिप्लीट होगा, तो क्या होगा, वाटर इनसिक्योरिटी हो जाएगी, क्योंकि आपको गाँव में या लोगों को पानी ग्राउंड वाटर से ही मिलता है, पीने के लिए भी और सिंचाई के लिए भी, ठीक है। तो पीने के पानी के लिए भी प्रॉब्लम हो सकती है और सिंचाई के लिए भी प्रॉब्लम हो सकता है, हो सकता है ना। तो ये एक चैलेंज है, इसकी चुनौती है, ठीक है, क्योंकि शुगर वगैरह को प्रमोट जो किया जा रहा है उसकी वजह से, या किसान और शुगर ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे फ़ायदा के लिए, प्रॉफिट कमाने के लिए, ठीक है। जो बाकी जो प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको हटा के और इसी को ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे, अगर इसमें पैसा, पैसा उनको ज़्यादा मिलेगा तो। तो ये एक प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है, वाटर इनसिक्योरिटी की, ग्राउंड वाटर लेवल डिप्लीट होने का हो सकता है। और दूसरा प्रॉब्लम एक और आ सकता है, फूड इनसिक्योरिटी का, कैसे खाद्य असुरक्षा का कैसे आ सकता है। हाँ यस तनु, यस बिल्कुल सही, यस यस। तो आपकी खाद्य सुरक्षा को भी खतरा हो सकता है, हो सकता है ना, क्योंकि आप इसमें क्या कर रहे हो, अनाज ही तो यूज कर रहे हो, धीरे धीरे अनाज बढ़ा रहे हो, जैसे शुगर बढ़ा रहे हो। अब अब जैसे मान लो कैसे खाद्य सुरक्षा हो सकता है, अब मान लो कि गेहूँ चावल आप भले ही वो यूज कर रहे हो जो आदमी नहीं खा रहे हैं, ठीक, लेकिन कैसे खाद्य सुरक्षा हो, असुरक्षा होगी, इनसिक्योरिटी कैसे होगा कि जो लोग गेहूँ चावल वगैरह जो उगा रहे हैं वो लोग क्या करेंगे, अब अगर उनको फायदा शुगर केन में होगा तो वो लोग क्या करेंगे, गेहूँ को छोड़कर शुगर केन उगाएँगे। हो सकता है ना, गेहूँ चावल को छोड़कर, मतलब बाकी अनाज को छोड़कर इसको उगाने लगेंगे। और जब इसको उगाने लगेंगे तो गेहूँ चावल का प्रोडक्शन अपने आप कम हो जाएगा। और आपको पता होगा कि इस साल हम लोग वीट की पूरे दुनिया में कमी है, गेहूँ की कमी हो गई है, पता है ना। हाँ, ऐसे रिएक्ट करते हो जैसे पहली बार सुन रहे हो, ठीक है। तो गेहूँ की कमी हो रही है दुनिया भर में वॉर की वजह से, रशिया यूक्रेन की वॉर की वजह से। तो इंडिया ने क्या किया, एक्सपोर्ट करना शुरू किया, हमारे किसानों को फायदा होना शुरू हो गया, क्योंकि भाई प्राइसेस बढ़ गए तो किसानों का फायदा होगा ना, उनका ज़्यादा महँगे दाम में बिकेगा तो।
लेकिन हुआ क्या कि अप्रैल में हीट वेव जो आया, ये सब जो गर्मी पड़ा तेजी से, बारिश नहीं हुआ, तो इस वजह से वो जो उपज थी वो कम हो गई गेहूँ का। तो गेहूँ का उपज कम होने की वजह से एक्सपोर्ट को रोक दिया सरकार ने, रोक दिया ना। तो अब रोक दिया तो इससे हमारा इकोनॉमिक लॉस हुआ ना, किसानों का भी लॉस हुआ। तो ये इनसिक्योरिटी इस तरीके से ना आ जाए, तो ये प्रॉब्लम भी हो सकता है, ठीक है। तो ये सब प्रॉब्लम है, चैलेंजेस हैं। Yes yes Tanu, yes yes, बिल्कुल सही, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं। हाँ, इसमें एक चीज याद रखो, इसमें एक प्रोग्राम है इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम। जो ये इथेनॉल ब्लेंडिंग होता है ना, उस प्रोग्राम का नाम है, मतलब जो स्कीम एक कार्यक्रम जिसे बोल, बोल सकते हो, तो इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम उसे सरकार ने नाम दिया है, इथेनॉल ब्लेंड। रुको मैं इसे लिख देता हूँ थोड़ा सा। ये जो national policy on biofuels 2018 में आया, लेकिन इसके पहले जो इथेनॉल ब्लेंडिंग का जो टारगेट था 20%, वो 20% का जो टारगेट था वो डिसाइड हुआ था, एक प्रोग्राम लेकर आई थी सरकार, इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम, ठीक है। इसमें ही ये टारगेट था, क्या टारगेट था कि 20% इथेनॉल की ब्लेंडिंग की जाएगी इन पेट्रोल बाय 2030 ओरिजिनली था, बाद में इसे चेंज करके 2025 कर दिया गया। ये 2020 में ही कर दिया गया था, 2020-21 में ही कर दिया गया, इससे पहले ही कर दिया गया था। लेकिन जो अभी नेशनल पॉलिसी ऑन Biofuels, ये नेशनल पॉलिसी ऑन Biofuels है, वो 2018 में आया। ये कब आया था? ये आया था 2003 में, ठीक है, 2003 में लॉन्च हुआ था। उसके बाद उसमें फिर 2006 में भी उसमें चेंजेस आए, फिर 2014 में भी चेंजेस आया, उसमें चेंज बदलाव होते गया, लेकिन ओरिजिनली लॉन्च हुआ था 2003 में, ठीक है। बस ये मैं बता दिया ताकि आप इसको थोड़ा सा कुछ पॉइंट जानते रहो। दोनों में पर्पज एक ही है, नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल। और इसमें मेनली फर्क क्या है कि नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल जो है वो पूरे बायोफ्यूल की बात करता है। Ethanol is one of the biofuel, ठीक है, एक प्रकार है बायोफ्यूल का, सिर्फ वही बायोफ्यूल नहीं है, उसके अलावा भी दूसरे बायोफ्यूल भी हैं, जैसे बायोगैस, बायोडीजल होता है ना, कंपोस्ट खाद जो बनती है, ठीक है, तो ये सब जो है वो सब भी बायोफ्यूल ही है, जैव ईंधन भी है। जैव ईंधन के अलग अलग प्रकार है, तो बायो जो इथेनॉल है वो एक जैव ईंधन का एक वन ऑफ द प्रकार है, ठीक।